Hello dear students, education with Poonam ma'am channel में आपका स्वागत है। कल हमने जो वीडियो कंप्लीट किया था उसमें हमने आपको जो banking collection है उसके बारे में बताया था। जो banking collection किस प्रकार किया जाता है, जिसके अंदर DRA, recoveryagent, जो banking है उसके बारे में बताया, iibf क्या होता है, उस उन सब के बारे में हमने डिस्कस किया। अब हम एक एक टॉपिक लेके उसके बारे में जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो हम आपको देंगे, जिससे आपको जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं वो भी अच्छी तरीके से समझ में आ जाए और आप इसमें इसका जो बेनिफिट है वो ले सकें। तो आज हम DRA के बारे में कंप्लीट जानकारी है वो आपको देंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि DRA क्या है। तो जो DRA है वो एक रिकवरी एजेंट के लिए जो कलेक्शन डिपार्टमेंट होता है banking सेक्टर के अंदर, तो जो banking collection डिपार्टमेंट में जो एजेंट काम करते हैं, जो रिकवरी एजेंट होते हैं, उनके लिए जो गवर्नमेंट ने एक ऑथेंटिक सर्टिफिकेट है वो इशू किया है कि जो रिकवरी एजेंट है उनके लिए जो DRA certificate है वो होना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बिना कोई भी रिकवरी एजेंट है वो काम है वो नहीं कर सकता, वो किसी भी प्रकार का कलेक्शन है वो नहीं कर सकता। तो जो DRA है वो एक रिकवरी एजेंट के लिए जो एक आप कोर्स मान सकते हैं कि ये एक ट्रेनिंग दी जाती है जो रिकवरी एजेंट को, जिसको तहत उसको DRA है वो कहा जाता है Debt Recovery Agent। जो DRA है उसका फुल फॉर्म होता है Debt Recovery Agent। तो हर रिकवरी एजेंट के लिए DRA करना बहुत ही ज़रूरी है। अब बताते हैं कि ये DRA है ये होता क्या है। तो DRA standard O for Debt Recovery Agent है, ये इसका फुल फॉर्म होता है और ये किसके तहत किया जाता है। तो जो आरबीआई है, Reserve Bank has requested the Indian Bank Association to formulate in consultation with Indian Institute of Banking and Finance IIBF a certificate course for direct sales agent, direct marketing agents, debt recovery agents with minimum 100 hours of training. तो जो आरबीआई है उसने जो iibf है उससे एक रिक्वेस्ट की कि वो एक ऐसा certificate course है वो बनाए जो रिकवरी एजेंट होते हैं, Direct Marketing Agent होते हैं, उनको एक ट्रेनिंग दी जाए 100 घंटे की, जिससे वो उस ट्रेनिंग को कंप्लीट करके ही जो रिकवरी है, जो कोई भी कलेक्शन है वो कर सकें। तो जो भी रिकवरी करते हैं उनके लिए उनके पास एक DRA का सर्टिफिकेट होना बहुत ही ज़रूरी है।
जब कोई भी एजेंट है वो कलेक्शन के लिए जाता है किसी के पास, तो उसके पास एक आईडी होना चाहिए। वही आईडी DRA है वो एक आईडी के रूप में ही माना जाता है, क्योंकि उसके पास एक प्रूफ होना चाहिए, ऑथेंटिक प्रूफ होना चाहिए कि वो किसके तहत जो रिकवरी है वो किया जाता है। क्योंकि कुछ केसेस जो पहले रिकवरी तो पहले भी की जाती थी DRA आने से पहले, लेकिन क्या होता था कि उसके अंदर कुछ फर्जी केसेस आने लगे, कस्टमर्स रिकवरी एजेंट को नुकसान पहुंचाने पहुँचाने लगे और कुछ रिकवरी एजेंट है वो कस्टमर्स को मेंटली टॉर्चर करते थे। तो उसकी भरपाई कौन कर सकता था? इसलिए जो गवर्नमेंट है, आरबीआई है, उसने ये डिसाइड किया कि जो रिकवरी एजेंट होते हैं उनके लिए एक ऑथेंटिक ट्रेनिंग और एक certificate course है वो स्टार्ट किया जाए, जिसके तहत उनको ट्रेनिंग दी जाए, उनको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए और किस प्रकार जो कस्टमर है उसको हैंडल करना है उसके बारे में बताया जाए। तो DRA है उसके तहत है वो कार्य करता है। DRA के तहत जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो एक रिकवरी एजेंट है वो रिकवरी या कलेक्शन करने के लिए तैयार हो जाता है, उसको कंप्लीट जानकारी है वो मिल जाती है रिकवरी की और उसको किस प्रकार काम करना है वो बताया जाता है। तो जो DRA है वो सबसे पहले 2008 के अंदर इसको है वो लाया गया था, क्योंकि 2008 से पहले रिकवरी एजेंट तो होते थे लेकिन कोई भी ऐसा सर्टिफिकेट है वो या आइडेंटिफिकेशन है उनके लिए नहीं था कि वो अपनी जो आइडेंटिफिकेशन है वो बता सके कि हम रिकवरी एजेंट है। तो वो किसी भी रिकवरी के लिए जाते थे तो उनको बहुत का सामना करना पड़ता था, साथ ही कस्टमर्स को जो परेशानियों का सामना करना पड़ता था। तो इसलिए बहुत सारे केसेज ऐसे आए जिसमें जो दोनों कस्टमर्स और एजेंट दोनों को काफ़ी नुकसान हो रहा था। तो आरबीआई ने DRA का जो सर्टिफिकेट है उसको शुरुआत किया iibf के तहत। तो जो अब वर्तमान के अंदर 2008 के बाद जो एजेंट्स, जो कलेक्शन डिपार्टमेंट है, जितने भी रिकवरी एजेंट हैं, उनके पास iibf की ट्रेनिंग और उसका सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है। अब जो भी स्टूडेंट्स कलेक्शन डिपार्टमेंट या banking सेक्टर के कलेक्शन डिपार्टमेंट या रिकवरी एजेंट बनना चाहते हैं उनके लिए DRA है ये बहुत ही ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आप में भी जो आप लोगों के अंदर या आप लोग भी इस सेक्टर के अंदर जाना चाहते हैं तो आप लोगों को भी DRA करना बहुत ही ज़रूरी है। इसकी प्रोसेसिंग भी मैं आपको बताऊंगी कि किस प्रकार आप DRA हैं वो कर सकते हैं।
और किस प्रकार इसकी प्रोसेसिंग है वो की जाती है और किस प्रकार DRA करने के बाद आपको जॉब में बेनिफिट मिलेगा और आप किसी जॉब के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। तो जो iibf है, institute, Indian Institute of Banking and Finance, ये DRA का सर्टिफिकेट है वो करवाता है। और ये जो 100 घंटे की ट्रेनिंग होती है जो मैंडेटरी होती है, 100 घंटे की ट्रेनिंग लेना बहुत ही ज़रूरी होती है। और उसके बाद जो recoveryagent है उसका एक रिटन एग्ज़ाम करवाया जाता है। उस रिटन एग्ज़ाम के क्लियर करने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिसके बाद आप रिकवरी करने के काबिल हो जाओगे। जिस भी डिपार्टमेंट में आपको लिया जाएगा या जो भी आप जॉब कर रहे हो, जहाँ कर रहे हो कलेक्शन के लिए, वहाँ आपको एक आईडी प्रूफ है, आई सर्टिफिकेट है, ऑथेंटिक सर्टिफिकेट है, वो मिल जाएगा। तो ये रही DRA की बात। तो 2008 के बाद इसको मैंडेटरी है वो किया गया है इस सर्टिफिकेट को। तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं कि DRA is defined as person engaged by a bank for the purpose of calling specified loan और एडवांसेज और other kinds of debits from debtors and और borrower borrow in accordance with the specified terms and condition. तो जो DRA है वो किस प्रकार रिकवरी करता है, तो जो कॉलिंग के तहत किया जाता है और उसके पास उनके घर पे पहुंच के उनके घर से जो रिकवरी है वो की जाती है, कलेक्शन किया जाता है। तो जो कॉलिंग है जिसके तहत कॉल करके कस्टमर्स को अवेयर किया जाता है, जिससे उसको बताया जाता है कि उसने कितना loan लिया है, कितना पैसा उसको डिपॉजिट करवाना है। और इसी प्रकार कुछ जो recoveryagent है वो उनके घर पे जाकर भी रिकवरी है वो करते हैं। तो जो कॉलिंग की का टाइम होता है वो सेवन टू सेवन होता है और जो घर से जाके रिकवरी की जाती है वो सेवन टू नाइन की जाती है। अब ये तो रही DRA की बात। अब हम मैं आपको बताऊंगी कि DRA आपका जो कोर्स है, सर्टिफिकेट है, आप किस प्रकार कर सकते हैं। तो जो DRA है उसके तहत आपको जो iibf है उसकी साइट पे जाना होगा और जो iibf certificate course करवाता है जिसके अंदर जो DRA है वो होता है। तो जो DRA है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। कोई भी इसमें जो banking सेक्टर के अंदर जाना चाहता है या फिर कोई recoveryagent बनना चाहता है तो iibf की वेबसाइट पे जाके उसमें DRA का जो certificate course है वो आएगा और उसमें आप इनरोल हो सकते हो। उसमें आपको कुछ फीस है वो के पे करनी पड़ेगी और उसके बाद जो iibf है वो आपकी ट्रेनिंग है उसके लिए आपको वेरीफाई करेगा। हंड्रेड आवर्स की ट्रेनिंग के बाद आपको एक एग्ज़ाम है वो देना पड़ेगा और उसके बाद एक आपको सर्टिफिकेट है वो इश्यू हो जाएगा। सर्टिफिकेट इशू होने के बाद कोई भी जो DRA या रिकवरी एजेंट के तहत कलेक्शन डिपार्टमेंट में जो रिकवरी एजेंट की जॉब निकलती है, आप उसमें अप्लाई है वो कर सकते हो। तो आज के लेक्शन लेसन के अंदर हमने जो DRA की जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो आपको दी। अगर फिर भी आपके अंदर जो DRA से संबंधित या banking collection डिपार्टमेंट से संबंधित कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करवाऊंगी। और जो iibf की जो वेबसाइट है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप तो चेक कर सकते हैं और इसकी प्रोसेसिंग क्या है वो भी वहाँ आपको मिल जाएगी। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको ये लेक्चर कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और इससे संबंधित कोई क्वेरी है वो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, thank you. मेरे channel education with Poonam mam को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। आज के लिए इतना ही, thank you.